विधानसभा चुनाव से पहले पश्चिम बंगाल में राजनीतिक सरगर्मियां तेज है। नेताजी सुभाष चंद्र बोस की एक सौ पच्चीसवीं जयंती पर टी एम सी और BJP ने पश्चिम बंगाल में कई कार्यक्रम किए। सुभाष जयंती को हर राजनीतिक दल ने सियासी मुद्दे के तौर पर भुनाने की कोशिश की। एक तरफ जहां पी एम मोदी केंद्र सरकार के पराक्रम दिवस में शामिल होने पहुंचे, वहीं ममता बनर्जी ने इस दिन को देश नायक दिवस के रूप में मनाया। इस बीच ममता ने कोलकाता के श्याम बाजार से रेड रोड तक करीब नौ किलोमीटर लंबे रोड शो निकाला, जिसमें बड़े पैमाने पर भीड़ उमड़ी। पदयात्रा से पहले ममता बनर्जी ने पी एम मोदी के पराक्रम दिवस कार्यक्रम पर कई सवाल उठाए।
সে দেশ যেটা যাতে চলে সেই জন্মদিনটা দেশপ্রেমিক দিবস বা দেশনায়ক দিবস কেন হবে না? পরাক্রম দিবস। क्या है পরাক্রম? What is the meaning? যদি কিচ্ছু না, আমাকে পছন্দ না করুক রাজনৈতিকভাবে, কেন্দ্রীয় সরকার যদি আমাকেও একটু জিজ্ঞেস করতো, আরে আমায় ছেড়ে দাও, সুগত সুমন্তদের জিজ্ঞেস করতে পারতো যে বলো কোন ওয়ার্ডটা ইউজ করা উচিত।
ममता बनर्जी ने कहा कि एक समय कोलकाता देश की राजधानी थी, तो एक बार फिर शहर को भारत की दूसरी राजधानी के रूप में घोषित नहीं किया जाना चाहिए। कोलकाता को देश की दूसरी राजधानी बनानी ही होगी। उन्होंने परोक्ष रूप से BJP और केंद्र सरकार पर तंज कसते हुए कहा कि एक देश, एक नेता, एक राशन कार्ड और एक पार्टी के विचार को बदलने की जरूरत है। ममता ने ये बयान उस समय दिया जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नेताजी की जयंती मनाने के लिए छह घंटे के कोलकाता के दौरे पर पहुंचे। ममता बनर्जी ने स्वतंत्रता सेनानी नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर उन्हें श्रद्धांजलि देते हुए केंद्र सरकार से तेईस जनवरी को राष्ट्रीय अवकाश घोषित करने की भी अपील की। उन्होंने कहा कि आजाद हिंद फौज के नाम पर राजरहाट क्षेत्र में एक समाधि स्थल का निर्माण किया जाएगा और नेताजी के नाम पर एक विश्वविद्यालय की स्थापना भी की जा रही है, जिसका वित्त पोषण पूरी तरह से राज्य सरकार करेगी। इस बीच प्रधानमंत्री जब कोलकाता पहुंचे तो प्रोटोकॉल की सियासी मजबूरी के बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ मुख्यमंत्री ममता बनर्जी भी उनके साथ कुछ कार्यक्रमों में शामिल हुई। पराक्रम दिवस के इस कार्यक्रम में जब पीएम मोदी की बोलने की बारी आई तो उन्होंने नेताजी बोस को नमन करते हुए कहा कि बोस के सिद्धांत आज के युवा को आगे बढ़ने में एक बीज सूत्र का काम कर सकते हैं।
नेताजी के जीवन की ऊर्जा जैसे उनके अंतर मन से जुड़ गई है। उनकी यही ऊर्जा, यही आदर्श, उनकी तपस्या, उनका त्याग देश के हर युवा के लिए बहुत बड़ी प्रेरणा है।
आज जब भारत नेताजी की प्रेरणा से आगे बढ़ रहा है तो हम सबका कर्तव्य है कि उनकी उनके योगदान को बार बार याद किया जाए।
बोस की जयंती पर इस तरह के कार्यक्रम हर बार होते हैं, लेकिन इस सियासी हवा के बीच हुए बोस जयंती के इस कार्यक्रमों ने राजनीति को वो मौका दे दिया जिसे कोई नेता छोड़ना नहीं चाहता। लेकिन इस बीच सवाल ये भी है, क्या सुभाष चंद्र बोस के उसूलों और आदर्शों पर सिर्फ सियासी बात ही होनी चाहिए या इन पर खुद राजनीति को अमल भी करना चाहिए? क्योंकि सुभाष चंद्र बोस अगर आज जिंदा होते तो वो आज के इन सियासी हालातों को देखकर शायद एक बार फिर किसी नए आंदोलन के लिए आवाज उठा देते। Bureau report, Jan T V news.
नमस्कार जनता में स्वागत है आपका। मैं हूं योगेंद्र, आप देख रहे हैं Khas Khabar. Khas Khabar में हम बात करेंगे वेस्ट बंगाल की सियासत की। मौका कोई भी हो, लेकिन सियासी पारा वहां जमने का नाम लेता चढ़ता ही जाता है। अभी हम बात कर रहे हैं नेताजी सुभाष चंद्र बोस। सबसे पहले उन्हें नमन JAN TV परिवार की ओर से, हमारे तमाम दर्शकों की ओर से। और उन्हीं की जयंती पर एक तरफ ममता बनर्जी का नौ किलोमीटर लंबा रोड शो, और उनका कहना है कि हम लगातार नेताजी, जिन्हें देश के नायक के रूप में बताया रविंद्रनाथ टैगोर ने, उन्हें कैसे भुलाया जा सकता है, पूरा मुल्क नहीं भुला सकता। और दूसरी तरफ पराक्रम दिवस के रूप में केंद्र सरकार मना रही है। कला संस्कृति मंत्रालय ने इस कार्यक्रम का आयोजन किया। एक मंच रहा, मंच पर ममता बनर्जी भी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी। ये कह सकते हैं कि दो धुर विरोधी एक साथ मंच पर। ममता जैसे ही मंच पे पहुंचती हैं तो जय श्री राम के नारे लगते हैं और ममता एक मिनट में ही वापस हो जाती हैं, कहती हैं कि बुला करके अपमान करना ठीक नहीं है। दूसरी तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नेताजी सुभाष चंद्र बोस को लेकर के उन्होंने याद किया, उनके एक उस वक्त आजादी की जो आ, उन्होंने एक युवाओं में जोश फूका, उन तमाम चीजों का लेकर के उन्होंने जिक्र किया। हालांकि ये कार्यक्रम गैर राजनीतिक था, लेकिन राजनीतिक अखाड़े की भेंट चढ़ गया। चले हम चर्चा करेंगे, लेकिन कोई एक पहला अवसर नहीं है कि जिस पर ममता बनर्जी और भाजपा के बीच कोई टकराव की स्थिति बनी हो। सुनील अरोड़ा जो सी ई सी हैं वो कह चुके हैं कि वहां पे चुनाव में हिंसा की घटनाओं से इनकार नहीं किया जा सकता, वो हमारे सामने एक चुनौती होगी। चुनौती होगी तो इसका मतलब वहां स्थितियां ऐसी दिखाई दे रही हैं, पहले भी इस तरह से वहां हालात बन चुके हैं। खैर, लेकिन फिलहाल वहां क्यों ऐसा हो रहा है, क्यों BJP के लिए इतनी इंपॉर्टेंट है? कोई भी राजनीतिक दल हो उसके लिए वह राज्य इंपॉर्टेंट होता है, लेकिन बंगाल में पूरे कैबिनेट, इंपॉर्टेंट लोग, सारे लोग इस वक्त बंगाल में BJP के रुके हुए हैं। ओवैसी अपने सपने सजो रहे हैं वहां पे, तो क्या मायने हो सकते हैं? आज हमारे गैर राजनीतिक पैनल है और हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार यश गोयल साहब जुड़े हुए हैं, लंबे समय से पॉलिटिकल विश्लेषक के रूप में जाने जाते हैं। श्याम सुंदर शर्मा साहब वरिष्ठ पत्रकार हमारे साथ जुड़े हैं। अरुण मिश्रा जी लखनऊ से हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार जुड़ रहे हैं। सभी का स्वागत है। मैं गोयल साहब सबसे पहले आपके पास आना चाहूंगा। वेस्ट बंगाल बड़ा राज्य है, वहां की राजनीति और असेंबली की भी बात करें, दो सौ चौरानवे दो सौ पचानवे माफ करेगा विधानसभा सीट है, दो सौ चौरानवे पे इलेक्शन, एक एंग्लो इंडियन के रूप में वहां चुना जाता है, आ, सरकार नॉमिनेट करती है उसे। तो यहाँ अगर बात की जाए चुनाव से पहले कहीं भी किसी भी राज्य में इस तरह की स्थितियां तो बनती हैं, लेकिन बंगाल की स्थितियां कुछ अलग बन रही हैं। ना ऐसा कभी बिहार में देखा गया, ना उत्तर प्रदेश में देखा गया। आक्रामकता कहीं पे किसी भी दल की हो सकती है, लेकिन थोड़ी सी स्थितियां बदल रही हैं वहां पे। तो ऐसा क्यों? बंगाल महत्वपूर्ण सभी के लिए हो सकता है, लेकिन BJP और टी एम सी दोनों के बीच जिस तरह की टकराव की स्थितियां दिखाई देती हैं, कार्यकर्ता आमने सामने भी कहीं अगर निकल भी रहे हैं तो जैसे कि एक दूसरे के खून के प्यासे हो, इस तरह के हालात क्यों बन रहे हैं वहां पे?
चुनाव इस साल है, मई में चुनाव होने हैं।
गोयल साहब, आपके यहां से म्यूट है, थोड़ा सा अनम्यूट करिए उसे।
आवाज आ रही है ना? आ रही है आवाज?
जी
हाँ, नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि वहाँ चुनाव अभी अप्रैल मई में होने हैं। आई आवाज? हेलो, अब आई आवाज? हाँ, मैं ये कह रहा हूँ, सिंपल सी बात है, वहाँ चुनाव जो है अप्रैल मार्च अप्रैल में होने हैं, क्योंकि दो हज़ार सोलह में वहाँ पर चुनाव हुए, तो वहाँ चुनाव की तैयारी क्योंकि BJP वहाँ बहुत ही कम संख्या में है असेंबली में, तीन तीन उसके एम एल ए रहे हैं जब चुनाव हुए थे दो सौ चौरानवे में से, और टी एम सी के थे दो सौ ग्यारह और
जी जी
और congress के चौवालीस। तो वहाँ एक तरह से BJP की वही स्थिति है जो नेशनल लेवल पे कभी दो एम पी हुआ करते थे। BJP जो है वहाँ अपना बनाने की बात में, इसीलिए उसने वहाँ पर अपने सारे जो लीडिंग लीडर्स थे मध्य प्रदेश के या दूसरी जगहों के, उनको वहाँ पर तैनात कर दिया। और जो वहाँ BJP के अध्यक्ष हैं, दूसरे पार्टी लीडर्स हैं, वहाँ जाते रहते हैं। और गवर्नर के साथ भी, जो यहाँ राजस्थान से गए हुए गवर्नर हैं वहाँ पर, उनके साथ भी कई बार क्लैश हुआ है। क्योंकि ये सारा जो हो रहा है ये चुनाव के परिदृश्य में हो रहा है। BJP ये चाहती है कि स्टेट में जो है बहुत अच्छी संख्या में ये आए। इसका एक कारण और है, BJP क्यों सोचती है? BJP इसलिए सोचती है कि लोकसभा में इसने अठारह सीटें जीती थी एम पी की, और इनका शेयर था चुनाव इलेक्शन वोटिंग का। तो इन्हें लगता है कि हम तीन से बढ़कर के और काफी संख्या में होकर के सरकार बना सकते हैं। तो चुनाव के दृष्टिगत रखते हुए ये सारी एक्सरसाइज हो रही है वहाँ बहुत टाइम से। वहाँ जो भी कुछ होता है, वहाँ आपने अभी जिक्र किया, काफी दंगे हुए, कई बार म्यूजियम तोड़े गए, कई बार कुछ और किए गए, काफी लोग दोनों पार्टियों के, टी एम सी के और BJP के मर्डर्स भी हुए उनके, जो लिखित में है, ऑथेंटिक है। ये सारी चुनाव की एक प्रक्रिया है जिसमें BJP वही उसी तरह लगी हुई है जिस तरह से वो नेशन पे लगी थी। दो एम पी से बढ़कर के आज फुल मेजोरिटी लेकर के BJP सत्ता में नेशन पे बैठी है। तो बंगाल को, और वो हाँ ये कह रही है BJP को वहाँ अराजकता बहुत ज्यादा है, अराजकता है, दूसरी चीजें हैं और लोगों को न्याय नहीं मिल रहा है। और हो ये रहा है कभी एक ही मिनिस्टर, दूसरा मिनिस्टर भी ममता बनर्जी की गवर्नमेंट का छोड़ के बाहर आ गया, वो कहाँ जाएगा, वो बात की बात। तो मूल प्रश्न ये है कि वह चुनाव को दृष्टिगत रखते हुए सब आदमी, सभी पार्टियां, सभी लीडर, इवन प्राइम मिनिस्टर तक वहां इस तरह से इन्वॉल्व हैं। जैसा अभी हैदराबाद में भी आपने देखा होगा, नगर निगम के चुनावों में भी बड़े बड़े नेता गए, अमित शाह तक गए। एक तरह से नेशनल लेवल पर BJP आना चाहती है पूरे, और इसीलिए one one nation one theory one election चाहती है। ये कुल मिलाकर के चुनावी हथकंडे हैं जो अपनाए जा रहे हैं। नेताजी सुभाष चंद्र बोस का तो याद करना तो बहुत अच्छी बात है, उनका तो बहुत बड़ा योगदान है इस देश पे और इतने सालों से वो हैं, याद किए जाते हैं, हर साल याद किए जाते हैं।
जी,
इस बार चूंकि चुनाव है इसलिए ज्यादा याद किए जा रहे हैं।
तो इस वजह से कह सकते हैं कि राजनीतिक दलों के लिए नेताजी की जयंती एक तरह से सोने पे सुहागा है, क्योंकि मई तक इलेक्शन होने वहां पे अप्रैल या मई में, और एक सौ पच्चीसवीं जयंती ऐसे मौके पे आ रही है जब सामने चुनाव दिखाई दे रहे हैं। ममता बनर्जी ने यही कहा है कि BJP को आखिर अब याद आई है। मैं चले वापस लौटूंगा आपके पास में।
हाँ, BJP नहीं, इसमें एक छोटी सी बात और है। जैसा पंजाब में हुआ था, गुरु ग्रंथ साहब का वो था, वहां भी इतनी बड़ी जयंती थी, चुनाव थे दो तीन साल पहले, वहां भी यही हुआ था। पूरी तर, पूरी तरीके से BJP ने अपनी सारी ताकत थोक दी, झोंक दी थी और वो नहीं आ पाए, बनी congress की सरकार। तो कोई जरूरी नहीं होता है। और BJP के जो अटेम्प्ट हैं सरकार बनाने के, चुनाव लड़ने के, वो अपनी तरह से अनूठे हैं, वो आप सब जानते हैं।
जी चलिए, मैं श्याम सुंदर शर्मा साहब के पास जाना चाहूंगा। श्याम जी, आपके पास आना चाहूंगा एक बार मैं।
जी
बंगाल की स्थिति पे एक बार पॉलिटिकल नजर से पॉलिटिशियन अपने तरीके से देखते हैं, लेकिन मीडिया एक पार की नजर से देखता है। अभी एक बड़ा उदाहरण दिया कि कोई जरूर नहीं है कि आप एक तरफ से इतना टेम्पो या हाइप देने की कोशिश करें, जनता आपके साथ जुड़े। सबसे बड़ी बात यह होती है कि आपके मंच के सामने भीड़ होती है, वो कोई मायने नहीं रखती है। आपके रोड शो में कितनी भीड़ है वो कोई मायने नहीं रखती है। आपके हेलीकॉप्टर को देखने के लिए कितनी भीड़ आ रही है वो मायने नहीं रखती। मायने वो रखती है जिस दिन इलेक्शन वोटिंग हो रही होगी, आपकी ई वी एम में वोट कितना जाता है, बड़ा मायने वो ही रखता है। लोग तमाशा देखने के लिए ही आते हैं, देखते हैं कि राजनीतिक सर्कस है, हम इसे क्यों देखने से बचें। बहुत सारी चीजें हैं। तो BJP की आक्रामकता पहले तीन सीट और लोकसभा में बड़ा बेनिफिट मिला है, तो एक ये कह सकते हैं कि कई नेताओं को तो जैसे प्रवास के लिए कहा जाता है, प्रवास ही वहीं पे कराया जा रहा है, लंबे समय से वहीं बैठे हुए हैं और उन्हें कह दिया गया है कि बंगाल का टास्क है। तो BJP जिस रूट पे चल रही है वो एक एक करके जैसे टी एम सी के नेताओं को तोड़ा जा रहा है, तो रणनीति का हिस्सा है उनका अपना।
ममता तो जिस तरह से आज मंच पे एक नाराजगी का सामना करना पड़ा, तो ये एक सिंपैथी गेन करने के लिए ममता बनर्जी मंच छोड़ के चले गई, या फिर जय श्री राम के नारों से इतनी विचलित हो गई कि वो मंच छोड़ करके ही कह रही है कि अपमान किया? तो जय श्री राम के नारों से अपमान हुआ उनका,
देखिए योगेंद्र, जिस प्रकार का आज मंच पर जो कुछ देखने को मिला, क्योंकि राजनीतिक तौर पर ये मंच था नहीं, ये ये निश्चित रूप से ममता बनर्जी बैठी हुई थी मंच पर, मोदी जी बैठे हुए थे। वहां जिस प्रकार का वो जब बोलने खड़ी हुई तो श्री राम जय श्री राम का नारा लगा। और आपको देखा होगा कि पहले भी कुछ दिन पहले जब आपने देखा कि बंगाल में जय श्री राम के नारे लगने के बाद जेल भी भेजा गया और सारे प्रदेश। लेकिन ये बात सही है कि आज आप एक सौ पच्चीसवीं सुभाष चंद्र बोस की जयंती मना रहे हैं, मनाए कोई दिक्कत नहीं, सबको मनाए, लेकिन बंगाल में आधिपत्य किसका हो? ममता बनर्जी पंद्रह साल से अपना तीन, तीसरा चौथे शासन की तैयारी कर रही हैं। अभी क्योंकि चुनाव डिक्लेयर होने हैं, वहां पर चुनाव आयोग जा रहा है, तो आज बंगाल में जिस प्रकार से पराक्रम दिवस के रूप में केंद्र सरकार बनाना चाहती थी और ममता बनर्जी कह रही थी कि ये तो देश नायक हैं और इस इनको पराक्रम दिवस के रूप में नहीं मनाया जाना चाहिए, तो वो अपने तरीके से, क्योंकि बंगाल में चुनाव को अपना बनाने के लिए मोदी जी भी गए और मोदी जी ने वहां पर बहुत सारी घोषणाएं भी कर डाली आज कि हावड़ा और कलकत्ता मेल को हम सुभाष जी के नाम घोषित करते हैं और उन उनकी माँ को भी याद कर लिया और बहुत सारी चीजें कहा कि वो तो नारी शक्ति के रूप रूप में बहुत कुछ थे। वो निश्चित रूप से देश के लिए बड़ी धरोहर थे और वो आ, वो देखिए सरकारी नौकरी, बड़ी सरकारी नौकरी करने के बाद भी सरकारी नौकरी छोड़ करके राजनीति में इसलिए आए थे कि देश को आजादी दिलानी है। उसके बाद वो कहाँ गायब हो गए, आज तक उसकी जांच केंद्र सरकार नहीं करा पाई। तो आज चुनाव के बदौलत आप अपनी राजनीति को चमकाना चाहते हैं। आप स्थानीय नेता तो आपके साथ नहीं है, आप बाहर के नेताओं को ले जा करके वहां तोड़ फोड़ करके जिस प्रकार की राजनीति आप करते आए वो करने की कोशिश तो कर रहे हैं। अब कामयाबी कितनी मिलेगी ये तो वहां की जनता निर्णय करेगी।
ये देखने वाली बात है। बिल्कुल।
जी।
तो फिलहाल तो हम यही कह सकते हैं कि नेताजी के पराक्रम को लेकर के पराक्रम दिवस मनाया जा रहा है। निश्चित रूप से उनके पराक्रम की कोई सीमा नहीं थी, उनकी सोच की कोई सीमा नहीं थी। वो कैसे जोश भर सकते हैं सामने वाले में, उसकी कोई लिमिट नहीं थी। नेताजी को यही एक बड़ी वजह है कि आज हर तबका नेताजी को याद करता है। और नेताजी के लिए जितना कहा जाए उतना मुझे लगता है कम है, बट हम बात उस पॉलिटिकल सिनेरियो की करना चाहेंगे कि जो हमारे नेता कितना पराक्रम दिखा रहे हैं। नेताजी का पराक्रम के साथ में अपना पराक्रम दिखा करके इसे सोने पर सुहागा की तरह मनाया जा रहा है। और चलिए अरुण मिश्रा जी के पास जरूर करना चाहूंगा एक बार मैं। अरुण जी आपके पास आना चाहूंगा।
जी जी
बंगाल की सियासत में नेताजी की जयंती, वो चाहे टी एम सी हो चाहे दूसरे दल हो, सोने पे सुहागा का काम कर रही है। एक सौ पच्चीसवीं जयंती वहां के विधानसभा चुनाव से करीब चार पांच महीने पहले आई है, तो कोई भी इस अवसर को छोड़ना नहीं चाहता। वास्तव में नेताजी को याद किया जा रहा है कि वोटों पे नजर है।
योगेंद्र जी, इस विषय पर मैं ये कहना चाहूंगा कि न सिर्फ नेताजी के विषय पर बल्कि जो हमारी जो पुरानी सांस्कृतिक धरोहर कह लीजिए या नेताजी की तरह जो शहीदों की बात कह लीजिए या ये कह लीजिए कि जो भी क्रांतिकारी दल थे, चाहे वो गरम दल के लोग हों या नहीं, या इस तरह के जो ऐतिहासिक महापुरुष हमारे हैं, उनकी प्रासंगिकता आज के राजनीतिक परिप्रेक्ष्य में उसका किस तरीके से, जैसे कहा जाता है मुद्रा मोचन, तो ऐसे किस तरीके से उनका मोचन किया जा सके, उनका उपयोग किया जा सके, ये प्रासंगिकता वहीं तक रह गई है। यही दल जो आज थे उनमें से कितने विषयों को अपनी सत्ता को दो दो दूसरा कार्यकाल खत्म, तीसरा की बात हो रही है, चाहे वो ममता बनर्जी के कार्यकाल की बात हो, चाहे आज भी आ, कई ऐसे तथ्य हैं जो अनसुलझे हुए हैं और उसके विषय में जब विपक्ष में थे आज के सत्ताधारी दल, तो वो मांग किया करते थे कि हमें इन विषयों पे जानकारी चाहिए, हमें अपनी रिपोर्ट सार्वजनिक करनी चाहिए, उसके हर एक तथ्य को सार्वजनिक करना चाहिए। और आज भी वस्तु स्थिति वहीं की वहीं बनी हुई है। एक हमारे आपको संज्ञान में लाना चाहूंगा योगेंद्र जी, हमारे यहीं पास में फैजाबाद जिला है। फैजाबाद जिला में गुमनामी बाबा के नाम से नाइनटीन एटी फाइव में उनकी उनका देहांत हुआ था। उनके पास से नेताजी से संबंधित इतनी ऐतिहासिक चीजें मिली हुई थी, उनसे जुड़ी हुई उनकी पारिवारिक पृष्ठभूमि, हिटलर से मिलने का विषय हो, आज उनके जीवन काल में कई ऐसे तथ्य और थे उसमें जो उनके पास बरामद हुए थे उनके छब्बीसवें बक्से से, यानी कि उनके पास जो छब्बीस बक्से थे उन गुमनामी बाबा के पास, उनके पास से वो सारे ऐतिहासिक धरोहरें कह लीजिए जो हमारी आज की कही जा सकती थी, वो सारी चीजें बरामद हुई और ये माना गया कि ये नेताजी के अतिरिक्त किसी के पास होना नहीं चाहिए और उनकी शक्ल भी हूबहू नेताजी से मिलती जुलती थी। तो क्या इस तरीके के जितने विषय हों, चाहे छत्तीसगढ़ तत्कालीन छत्तीसगढ़ सरकार ने नेताजी विषयक उनके मृत्यु के रहस्यों को जानने के लिए बातें उठाई, उसको लेकर के जो बातें थी उसको क्या आज की सरकार ने अपने दो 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 जो दूसरा उनका कार्यकाल पूरा होने जा रहा है उसके दौरान भी क्या इन विषयों पर कभी गौर किया? रही बात राजनीति की, तो वो चाहे वो ममता बनर्जी हो, चाहे वो अन्य सर राज्य सरकारें हों, हर राज्य सरकार और केंद्र सरकार या जो भी सत्ताधारी दल होता है वो अपने वोट बैंक, अपने राजनीतिक भविष्य के अनुरूप हथकंडे अपनाता है, अपनी चालें चलता है, अपने मोहरों को आगे करता है, अपने विषय सामने रखता है, चाहे वो नवरात्रि का।
तो ये माना जा सकता है अरुण जी, इसे हथकंडों का प्रक्रम पराक्रम कह सकते हैं, चाहे वो कोई भी दल हो, बुनाया तब तक ही जाता है जब तक अपना उल्लू सीधा ना हो जाए। उसके बाद में कौन कितना याद करता है। इससे पहले इतने बड़े रूप में BJP कभी नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती नहीं मनाई, अब मना रही है। ममता बनर्जी कह रही हैं कि पराक्रम दिवस क्यों मनाया जा रहा है, अगर मना रहे हैं तो ममता जी को क्यों ऐतराज होना चाहिए?
निश्चित तौर पे योगेंद्र जी, सवाल ममता बनर्जी हो या केंद्र सरकार के नरेंद्र मोदी जी, नेताजी का वैचारिक जो विरोध था वो महात्मा गांधी जी के साथ इस कदर था कि जो वो पूर्व थे वो पश्चिम थे, उसके बावजूद भी वैचारिक मतभेद को लेकर के कभी उनके प्रति उनकी धारणा या जो जनहित से संबंधित जुड़ा हो या राष्ट्रहित से संबंधित जुड़े विषय हो उसको लेकर मतभेद नहीं रहा। उनके रास्ते अलग हो सकते हैं, वैचारिक मतभेद हो सकता है, लेकिन यही ममता बनर्जी जी किसी किसी दल के द्वारा या सत्ताधारी केंद्र सरकार के द्वारा पराक्रम दिवस वो अपना शांति दिवस मना ले, विरोध करने की जगह उन, उन दिवस के रूप में मनाना चाह रहा है, वो इस रूप में चाह रहा है कि नेताजी।
जी चले अरुण जी वापस लौटूंगा आपके पास में, आपके पास में अरुण जी मैं वापस आ रहा हूं आपके पास में। हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार ओम सनी साहब जुड़ गए हैं। ओम जी आपके पास आना चाहूंगा मैं एक बार। आपने बंगाल को बहुत बारीकी से देखा भी है और काफी कुछ लिखा है उस पर।
जी
बंगाल की सियासत क्या ऐसा हो गया कि देश की एक अलग तरह के एक अध्याय की सियासत है कि वहां उसको वहां के चुनाव एक अलग नजरिए से होंगे, अलग दिशा में होंगे, क्योंकि किसी भी राज्य में होते हैं चुनाव तो कोई बहुत बड़ी बात और नई बात नहीं है, लेकिन बंगाल पे निगाहें सबकी टिकी हुई हैं। आने वाले दिनों में पांच राज्यों में चुनाव होंगे। केरल भी महत्वपूर्ण है, बंगाल भी महत्वपूर्ण है, दूसरे राज्य भी महत्वपूर्ण है, लेकिन बंगाल पे BJP का काफी फोकस है और पार्लियामेंट इलेक्शन में काफी जो वोटिंग परसेंटेज है काफी बेहतर तरीके से उन्होंने गेन किया। तो ऐसा रूट लाइन ये लगता है आपको कि हाँ बंगाल में BJP सोच रही है कि अगर कुछ किया जाता है तो काफी बेहतर पोजीशन आ सकती है। यही एक बड़ी वजह है कि चाहे पराक्रम दिवस हो या फिर टी एम सी के एक एक नेता को तोड़ करके BJP में शामिल कराए जाने की बात हो, BJP में वही नेता आने के बाद में कह रहे हैं कि पूर्व मुख्यमंत्री के लेटर हेड बनवा लेने चाहिए ममता बनर्जी को।
देखिए, बंगाल की राजनीति जो आपने कहा कि निश्चित रूप से पूरे देश की राजनीति से बहुत अलग है। बंगाल के जो अपने सांस्कृतिक तत्व हैं वो इतने इतने मजबूत हैं कि उन्होंने पाकिस्तान का खात्मा कर दिया और बांग्लादेश बंगला दिया। उर्दू और हिंद बंगला के संस्कृति का जो अपना एक खास खास किस्म के तत्व हैं, जो लेगेसी है, उस लेगेसी के तहत ये सब सिलसिला हुआ, नंबर वन। नंबर टू ये कि जो ममता बनर्जी जो आज कह रही हैं उसका इतना सा और समझ लेना चाहिए कि सुभाष बाबू जो थे उनके महात्मा गांधी के साथ में जो भी संबंध रहे हों, लेकिन पटाभी सीतारामैया के लिए जो उन्होंने उनसे रेजिग्नेशन दिलवाया, उससे गांधी आज तक हठी के रूप में याद किए जाते हैं और सुभाष जी अनुशासन को मानने वाले कहे जाते हैं। ये उनका चरित्र है। और वो कहते ही जो कुछ लोग प्रचारित करने का सिलसिला करते रहे कि साहब वो फासिस्टों के साथ में मिलकर और मुल्क में आज़ादी की बात मतलब हिटलर मुसोलिनी के साथ मिलकर करते थे, उसके भी वो तथ्यों से स्थापित वो तथ्यों से स्थापित हो चुका है कि ये सब
तुम देखना चाहो ग्यारह सौ पैंसठ से
बेमानी है और वो किसी भी तरीके से
ग्यारह सौ पचहत्तर तक देखना चाहो तो।
क्रांतिकारियों की तरह से आज़ादी का सिलसिला कर रहे थे। अब आ जाते हैं वर्तमान पर। माटी और मानुष के को आधार बना करके और ममता जी ने वामपंथियों के बने बनाए गढ़ को तहस नहस कर दिया। जनता मान गई कि हाँ, ये जो धरती पुत्र को मिलना चाहिए, जो यहाँ की संस्कृति को मिलना चाहिए, वो वामपंथी नहीं दे रहे हैं। और वो एक खट से ऐसा हो गया। भारतीय जनता पार्टी तीन दो सौ चौरानवे में से तीन सात और उसके बाद में ये जो लोकसभा के चुनावों में सेगमेंट में देख करके बड़े समझ में थी, और ये जो मोदी जी की और अमित शाह की जो राजनीति है जिसमें बहुसंख्यक बहुसंख्यकों को एक जगह एकत्रित करके सरकार हासिल की जाए, सत्ता हासिल की जाए, वो वहां पर प्रयोग किया उन्होंने। ठीक उसी तरीके से ठीक उसी तरीके से ये यही काम ममता बनर्जी करती रही हैं। लेकिन ममता बनर्जी ने वहां अल्पसंख्यक और बहुसंख्यक अलग अलग नहीं किए, माटी मानस किया। इन्होंने जो किया है ये बहुसंख्यकों के आधार पर किया है। मैं समझता हूं कि इसमें प्रशांत कुमार की जो टिप्पणी है वो बड़ी महत्वपूर्ण है। अगर ये दहाई का अंक भी पार कर लें तो इनकी बहुत बड़ी विक्ट्री होगी, मैं बता रहा हूँ। बंगाल में इनको कुछ नहीं मिलेगा, क्योंकि ये आज तो बिल्कुल हेराफेरी कर ली कि उस मंच पे जहां प्रधानमंत्री बैठे थे, जहां ममता जी को बुलाया था, वहां जय सिया राम के नारे लगवा रहे हैं। ये ये बहुत टटपूंजिया किस्म की राजनीति लगती है, वहां पर ये सब चलता नहीं।
नहीं, एक सवाल उठता है ओम जी, एक सवाल उठता है कि अगर जय श्री राम के नारे वहां पे लग भी गए तो ममता जी को क्या उससे वास्तव में रुकना नहीं चाहिए था? ममता बनर्जी,
बिल्कुल नहीं, नहीं नहीं रुकना चाहिए। राजनीति में अगर आप इस इस, इस तरीके से अपने धार्मिक उनको इस्तेमाल करेंगे तो कैसे स्वीकार किया जाएगा? वो दुर्गा की, की भूमि है, वहां पर दुर्गा की बातें होती है जिसको कि जिसके लिए भी कहीं पर नारे नहीं लगते। आप ले जाकर के हर जगह राम को बिठाते हैं। राम राम सबका है, जो भी इस सनातन धर्म को मानता राम सबका है, लेकिन राम का इस्तेमाल आप स्वयं अपनी एक मोनोपोली के रूप में करना चाहते हैं। उसका जवाब मुझे ऐसा लगता है कि भारतीय जनता पार्टी को बंगाल के अंदर मिलेगा और बंगाल ये स्थापित करेगा कि उनको उनके लिए उनके सांस्कृतिक तत्व ज्यादा महत्वपूर्ण है, उनके लिए उनके जो त्योहार है, उनके जो उत्सव हैं, उनकी जो भाषा है, उनकी जो परंपराएं हैं वो और प्रवृत्तियां हैं वो ज्यादा महत्वपूर्ण है। और वो स्थापित होगा उसी तरीके से जैसे बांग्लादेश का उद्भव हुआ, पाकिस्तान की जो राजनीति थी, जो सिंधी और उर्दू और पंजाबी राजनीति के माध्यम से जिस तरीके से काबिज होना चाहते थे ईस्ट पाकिस्तान के ऊपर, वो सारा जी जी
ओम जी एक सवाल एक सवाल उठता है मेरा, क्योंकि बात हम पराक्रम दिवस के साथ में, क्योंकि वहां की पूरी राजनीतिक की जो स्थितियां बनी हुई हैं उसी को लेकर के हम थोड़ा सा कोट करना चाहेंगे। यहाँ पे किसी भी राजनीतिक दल की ताकत उसके कार्यकर्ता और नेता होते हैं, इसमें कहीं कोई डाउट नहीं है। शीर्ष लीडरशिप की वो बाजू होते हैं, उनकी धड़कनें होती हैं, तमाम चीजें जो हमारे कार्यकर्ता होते हैं। टी एम सी को छोड़ छोड़ करके एक एक मंत्री, एक एक विधायक धीरे धीरे खिसक रहे हैं, तो उससे ममता बनर्जी कमजोर होगी या फिर जनता इंतजार कर रही है?
नहीं, देखिए, जिस तरीके से टी एम सी और टी एम सी का अपना गठबंधन है, अपने लोग हैं, जिस तरीके से यू पी में या बिहार में भारतीय जनता पार्टी ने उन पार्टी की जो सत्ताधारी थी उनके तोड़े ना, उसी तरीके से जैसे मध्य प्रदेश में भी तोड़े, राजस्थान में भी तोड़ने की चेष्टा करते रहे। ये उनका अपना तरीका है। इस तरीके से ज्यादा प्रभाव नहीं पड़ता निश्चित रूप से, क्योंकि बहुसंख्यकों का जो एक दबदबा था वो दबदबा मुझे लगता है कि कमजोर होगा। ये माटी मानस के रूप में वो पार्टी बड़ी निश्चित रूप से आएगी। और दूसरा मैं जो कह रहा हूँ जो बिल्कुल छिपा हुआ नजर आता है, वामपंथियों का कांग्रेसियों का जो गठबंधन बन रहा है, यानी धर्मनिरपेक्ष ताकतों का जो गठबंधन बन रहा है, वो मीनिंगफुल हो सकता है बंगाल के अंदर, बता रहा हूँ, क्योंकि ये ऐसा इतना सहज इस तरीके से बहकने वाले लोग नहीं है बंगाल के अंदर जिस तरीके से पूरे मुल्क में बहक जाते हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि वो हिंदू हैं, वो धार्मिक है, सब कुछ है वहां पर वहां पर ये सब कुछ है, लेकिन साथ साथ में वो इस भाषा को और इन स्ट्रेटेजीज को जितना ज्यादा समझते हैं उतना मेरा ख्याल है कि या तो महाराष्ट्र में समझा जाता है या बिहार में समझा जाता है, लेकिन और जगह फिर भी कुछ किया जा सकता है। लेकिन बंगाल में ये टैक्टिस मुझे ऐसा लगता है कि भारतीय जनता पार्टी को आज के इस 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 प्रवचन से जो सुभाष जी के उसके लिए हो रहा था, उसमें जो हुआ है उसको लेकर के हेराफेरी करना जैसा लगता है मुझे।
जी
अगर वो ये नहीं कहते तो ये दबा हुआ पत्ता रहता कि कब पता नहीं क्या होगा, लेकिन ये तो खुलासा हो गया कि ये तो राम के अनुयायी के रूप में अपने आप को स्थापित करना चाहते हैं, तो वो माटी मानस के रूप में अपने आप को स्थापित करेगी, तो वो ज्यादा अर्थपूर्ण होगा, ये अर्थपूर्ण नहीं होगा।
चलिए, जो भी होगा, लेकिन मुकाबला रोचक होगा। और ये कह सकते हैं कि चाहे वो पराक्रम दिवस के रूप में मनाया जा रहा हो या फिर रोड शो हो या फिर जनता के साथ में मिलने का प्रक्रिया चल रही हो या फिर टीम से टी एम सी के नेताओं को तोड़ने की बात हो या टी एम सी के के लोग BJP नेताओं को, BJP सांसद की पत्नी को तोड़ने की बात हो, लेकिन लबोलुआब एक ही है कि वो सारी निगाहें टिकी हुई अर्जुन की तरह विधानसभा की कुर्सियों पर कि आखिर सरकार में मोर्चा कौन मारता है।
जी हाँ।
मैं यश गोयल साहब का रुख करना चाहूंगा एक बार फिर। गोयल साहब, आपके पास आना चाहूंगा। ये बात सही है कि हम बहुत सारी ऐसी जगह देखी है कि तूफान बहुत मचता है लेकिन होता नहीं, और कई बार ऐसा भी होता है कि कम तूफान में ज्यादा पत्ते भी झड़ जाते हैं। तो टी एम सी के लिए निश्चित रूप से चुनौती तो है BJP की। इससे पहले कम्युनिस्ट पार्टी के साथ में चुनौती रही। कम्युनिस्ट पार्टी का लंबे समय तक, पैंतीस साल तक जहां पे अपना गवर्नमेंट उन्होंने बना करके रखी और धीरे धीरे कैसे चली गई, कैसे जड़ें कमजोर हो गई, चाहे वो नैनो के कारखाने की बात हो या चाहे दूसरी बातें हो।
BJP को इतना सहज लग रहा है कि ममता बनर्जी और कम्युनिस्ट पार्टी की स्थितियां या तो सिमिलर नजर आ रही हैं या फिर ये कहें कि ममता बनर्जी की भी जड़ें मजबूत हैं, BJP को ताकत लगानी पड़ेगी, जैसे ममता ने कम्युनिस्ट पार्टी से सत्ता खींचने में ताकत लगाई। अभी आपको लगता है कि उस रूट पे BJP चल रही है या फिर तोड़फोड़ से काम चला करके अपनी बाजी मार लेगी?
ऐसा है, अभी सोनी साहब ने बहुत अच्छी बात कही। ये लग रहा है कि जो congress है और जो मार्क्सिस्ट हैं वो एक तरह का एक अपना अलग सा मंच बनाए हुए हैं, और BJP शायद इस भ्रम में है कि वो अपने इनके एम पी एम एल ए तोड़ तोड़ करके अपने में मिला लेगी। अगर आप अभी आपने भी कहा ज्योति बसु ने पांच टर्म काम किया वहां, और उसके बाद जो है बुद्धदेव भट्टाचार्य जी ने काम किया। तो जो मार्क्सिज्म था, जो मार्क्सिस्ट थे, उनको तोड़ने में ममता सफल हुई, क्योंकि वो लोकल थी, congress छोड़ करके आई थी, और वहां अपनी जैसी वो माटी मानस की बात कह रहे हैं, वो उन्होंने अपना अपना रूप दिखाया। BJP के पास अपना सेल्फ कुछ नहीं है। BJP के पास सिर्फ ये है कि वो टी एम सी में से तोड़ ले कुछ आदमी, कुछ इधर से तोड़ ले, कुछ वहां लोकल लोगों को फीड कर दे, और वो खड़ा करके एक अपना चुनाव लड़ ले। वो उन्होंने लोकसभा में भी प्रयोग किया, जिससे कि उनकी करीबन अट्ठारह सीटें आई और उसमें जो है पांच तीन सीटें रही। तो ये जो जोड़ तोड़ की राजनीति है महाराष्ट्र में भी नहीं चल पाई इनकी। अच्छा, ये डर दिखा करके लोगों को तोड़ना कि तुम्हारे ऊपर ये केस नहीं होगा, तुम्हारे पे वो केस नहीं होगा, तुम्हारे पे ये केस नहीं होगा, और तुम जो है तो पार्टी जो है एक एक करके उसी सत्ता में से निकाल रहा है। अच्छा, आज जो नेता है वो इतने ज्यादा महत्वाकांक्षी हैं, उन्हें ये लगता है कि अगर हम ये सरकार छोड़ करके आ, आ, उस पार्टी में चले गए जो नेशन पे राज कर रही है, तो हो सकता है हमें अच्छा पोर्टफोलियो मिल जाए। बिहार में भी एग्जाम्पल है इसके। तो BJP मुझे लगता है जैसे सोनी साहब सैनी साहब कह रहे हैं, भ्रम में है, माहौल क्रिएट कर रही है कि मध्य प्रदेश से एक आदमी को भेज दिया, गवर्नर बना के अपना बनाते ही हैं, और उस तरह का टेरराइज, मेरे को लगता है टेरराइज किया जा रहा है एक राजनीतिक। बाकी आम आदमी जो वहां बैठा है वो जानता है। आज किसी भी बंगाली से बात करिए वो यही कहेगा कि ऐसा कुछ नहीं है। सिर्फ एक ये पॉलिटिकल जो आपने कहा ना, एक तरह का एक वेव आई हुई है जो चुनाव से पूर्व की है। तो BJP का इतनी आसान राह नहीं है, मेरा भी मानना है।
जी सर, मैं माफी चाहूंगा, समय का अभाव मैं रोकना चाहूंगा तमाम अतिथियों को, मैं श्याम जी और अरुण जी के पास में नहीं जा पा रहा हूं, लेकिन बात यही है कि ये राजनीति का तूफान है। नेताजी मुझे लगता है कि आज भी और पहले भी केवल राजनीति के प्रवचनों या उनके गुणगान के मोहताज नहीं रहे हैं। आज भी मुझे लगता है कि सरकार याद करें नहीं करें, राजनीतिक दल याद करें नहीं करें, लेकिन नेताजी को हिंदुस्तान का युवा, बुजुर्ग सब याद करते हैं, क्योंकि इतिहास बदला नहीं जा सकता। इतिहास इतिहास है। जिन्होंने जो नेताजी के बारे में या महात्मा के बारे में पढ़ा है वो निश्चित रूप से उन्हें सैल्यूट करते हैं, और उनका योगदान आप इन मंच के जरिए या फिर दूसरे तरह से, चाहे ममता जी हो चाहे मोदी जी हो, ना उसको बहुत ज्यादा गुणगान कर सकते हैं। उनके बारे में इतना ही कहा जा सकता है कि वो एक अमर, एक ऐसे व्यक्तित्व हैं जिनको हर कोई सैल्यूट करना चाहेगा। और आज ये एक दिन जो था वह गैर राजनीतिक था, लेकिन राजनीतिक दलों ने इसे राजनीतिक बना दिया, लिहाजा इस पे चर्चा करना लाजमी था और आप सभी को तकलीफ दी उस और आप हमारे साथ जुड़े।
ए, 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 एक चीज और मैं कहूंगा नेताजी की याद में कि उनकी ये किताब जो उनके परिवार के कृष्णा बोस ने लिखी थी, एक सच्ची प्रेम कथा एमिली और सुभाष, अगर ये अगर कोई पढ़ ले और इसका अच्छी तरह से रख ले तो ये पता चलेगा कि सुभाष चंद्र बोस कहाँ थे,
जी
हाँ हाँ
कितने इमोशनल थे, कितने अच्छे व्यक्ति थे। उनके गुणों पे और उनके जो दूसरे क्रियाकलाप रहे या उनके जीवन रहा उस पर लोगों का बहुत कम ध्यान जाता है।
बिल्कुल, मैं तो यही कहना चाहूंगा कि सच्ची श्रद्धांजलि तो तभी होती है कि जिस महापुरुष के आप गुणगान गा रहे हो अगर आप उनका अनुसरण भी करें।
ठीक है।
बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। Khas Khabar में इतना ही, दीजिए इजाजत, नमस्कार।
JAN TV की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन दबाएं।